आज हम बात करेंगे, अगर आप IGNOU से कोई भी मास्टर डिग्री प्रोग्राम करना चाहते हैं तो आप IGNOU में ऑनलाइन Admission कैसे ले सकते हैं, यानी कि IGNOU में Admission का क्या प्रोसेस होता है, इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। साथ ही में किसी भी प्रोग्राम में Admission लेने से पहले Admission के लिए eligibility criteria, program fees, duration, इन सब चीज़ों के बारे में आप कैसे पता लगा सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट, अगर अभी आप Admission लेते हैं तो फिर आपका एग्जाम कब होगा और कब आपको असाइनमेंट बना करके सबमिट करना होगा, इन सब चीज़ों के बारे में जानने के लिए वीडियो को कंप्लीट देखिए। और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर मास्टर डिग्री प्रोग्राम के बारे में बात करें तो उनका लिस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर ये जो आप लिस्ट देख रहे हैं, इसके अलावा मास्टर डिग्री के और भी बहुत से प्रोग्राम है जो आपको IGNOU की तरफ से ऑफर किए जाते हैं, जिनमें आप ऑनलाइन Admission ले सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, इस वाले वेबसाइट पर आना होगा। इसका लिंक नीचे दिया हुआ है और यहाँ पर आने के बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर दो लिंक आपको मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है ओडीएल प्रोग्राम का। IGNOU में जितने भी प्रोग्राम अवेलेबल है उनमें से ज़्यादातर प्रोग्राम आपको ओडीएल यानी कि ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड में ऑफर किए जाते हैं और कुछ प्रोग्राम ऐसे भी है जो आपको ऑनलाइन मोड में ऑफर किए जाते हैं। जैसे कि अगर आपको ओडीएल प्रोग्राम में Admission लेना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये पेज ओपन हो जाएगा। किसी भी प्रोग्राम में Admission के लिए पहले आप उसके बारे में सब कुछ जानकारी अच्छे से प्राप्त कीजिए और वो आप कहाँ से निकाल सकते हैं, यहाँ पर आपको मिल जाएगा प्रोग्राम इंफॉर्मेशन, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको एक सर्च का ऑप्शन दिया जाता है। यहाँ पर आप मास्टर लिख करके सर्च कीजिए तो मास्टर डिग्री के जितने भी प्रोग्राम अवेलेबल है उन सभी का लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। जितने भी मास्टर डिग्री के प्रोग्राम अवेलेबल है उन सभी को यहाँ पर ऐड किया गया है। मान लीजिए कि आपको IGNOU से MA इंग्लिश करना है तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रीड मोर का, इस पर आप क्लिक करेंगे तो इस प्रोग्राम के बारे में आपको सभी जानकारी दिया जाता है। जैसे कि ये एक डिग्री प्रोग्राम है और ये आपको ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड में ऑफर किया जाता है। ये प्रोग्राम जो है दो साल का है। इसके अलावा अगर आप किसी और प्रोग्राम के बारे में जानकारी निकालना चाहते हैं जैसे कि MA History, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये भी बताया जाता है कि ये जो प्रोग्राम है ये आपको कौन कौन से मीडियम में ऑफर किया जाता है, इंग्लिश मीडियम में या फिर हिंदी मीडियम में। तो आप जिस भी मीडियम में Admission लेना चाहते हैं वो आपको Admission के वक्त बताना होगा। और यहाँ पर आपको बताया जाता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि आप जिस भी प्रोग्राम में Admission लेना चाहते हैं उसमें Admission के लिए आपके पास क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए। और यहाँ पर आपको फुल प्रोग्राम का फीस बताया जाता है, जैसे कि यहाँ पर बताया गया चौदह हजार रुपये और ये आपको एक बार में नहीं देने होते हैं, ये आपको ईयर वाइज या फिर सेमेस्टर वाइज देने होते हैं। और पर ईयर आपको कितना देना होगा यहाँ पर बताया गया सात हजार रुपये। तो सभी प्रोग्राम के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर अलग अलग जानकारी दिया जाता है, तो इसको आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और अब बात करते हैं अगर आप IGNOU से कोई भी मास्टर डिग्री प्रोग्राम करना चाहते हैं तो IGNOU में Admission का क्या प्रोसेस है। तो IGNOU में क्या होता है कि पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करवाना होता है और उसके बाद आपको Admission का पूरा फॉर्म फिलअप करना होता है और जो भी डॉक्यूमेंट रहता है रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स वो आपको ऑनलाइन ही अपलोड करने होते हैं, जिसे ऑनलाइन ही वेरीफाई कर लिया जाता है। और जब आपका डॉक्यूमेंट सही रहता है तो आपका आईडी कार्ड और इनरोलमेंट नंबर आ जाता है। जब आपका आईडी कार्ड और इनरोलमेंट नंबर आ जाता है तो इसका मतलब ये है कि आप ignou के स्टूडेंट बन चुके हैं, आपका ignou में Admission हो गया है। और Admission का फॉर्म आप कैसे फिलअप कर सकते हैं तो वो मैंने इस वीडियो में डिटेल में बता रखा है। इस वीडियो को देख करके आप मोबाइल से या फिर लैपटॉप से कहीं भी बैठे ऑनलाइन Admission ले सकते हैं। ignou में आपको ऑफलाइन कुछ भी नहीं करना होता है, सब कुछ आपको ऑनलाइन ही करना होता है। जो आपका फीस है वो भी आपको ऑनलाइन ही सबमिट करना होता है। और Admission का पूरा प्रोसेस मैंने इस वीडियो में बता रखा है, इसको आप देख सकते हैं, इसका लिंक नीचे दिया हुआ है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, ignou में जितने भी प्रोग्राम अवेलेबल हैं उनमें से ज़्यादातर प्रोग्राम आपको ओडीएल मोड में ऑफर किए जाते हैं। तो इसका Admission लेने के लिए आपको इस वाले पोर्टल से ऑनलाइन Admission लेना होगा, जिसके लिए यहाँ पर आपको click here for new registration पर क्लिक करना होगा। फिर जो रजिस्ट्रेशन का पेज है आ जाएगा और बाकी का डिटेल्स आप कैसे फिलअप कर सकते हैं तो उसके लिए आप नीचे दिया हुआ वीडियो देख सकते हैं। और अगर आप ऑनलाइन प्रोग्राम में Admission लेना चाहते हैं तो उसके लिए ये पोर्टल बनाया गया, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और फिर ये जो है रजिस्ट्रेशन का पेज आ जाएगा और फिर यहाँ पर आप ऑनलाइन प्रोग्राम में भी Admission ले सकते हैं। और अब बात करते हैं Admission सेशन के बारे में। तो ignou में Admission दो सेशन में होते हैं, एक जनवरी सेशन में और एक जुलाई सेशन में। दोनों में से किसी भी सेशन में आप ऑनलाइन Admission ले सकते हैं। और अब बात करते हैं कि अगर आप अभी Admission लेते हैं किसी भी मास्टर डिग्री प्रोग्राम में तो आपका एग्जाम कब होगा, तो इसको आप ध्यान से समझिए। अगर अभी आप Admission लेते हैं किसी भी मास्टर डिग्री प्रोग्राम में, आपका प्रोग्राम ईयरली बेस्ड है और आप जनवरी 2023 सेशन में Admission लेते हैं तो जो आपका एग्जाम है वो दिसंबर 2023 सेशन में होगा। और ignou में क्या होता है कि आप जब भी एग्जाम देने वाले रहते हैं या फिर आपको जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देना है तो आपको उसका असाइनमेंट बना करके भी सबमिट करना होता है, उसके बाद ही आपको एग्जाम देने का परमिशन दिया जाता है। तो अगर आप दिसंबर टर्म एंड एग्जामिनेशन में यानी कि दिसंबर सेशन में एग्जाम देने वाले हैं तो उसके लिए आपको सितंबर अक्टूबर में असाइनमेंट बना करके सबमिट करने होंगे। 30 सितंबर रहता है लास्ट डेट, लेकिन इसको एक्सटेंड कर दिया जाता है और आपको अक्टूबर एंड तक असाइनमेंट सबमिट करने का मौका दिया जाता है। और अब बात करते हैं कि अगर आप ignou के किसी भी प्रोग्राम में Admission लेते हैं तो जो आपका Admission है वो कितने दिनों में कंफर्म हो जाता है। तो जब आप Admission का फॉर्म फिलअप करते हैं, आप प्रोग्राम फीस ऑनलाइन सबमिट कर देते हैं तो जो आपका Admission है वो 7 से 14 वर्किंग डेज में कंफर्म हो जाता है। और इसमें भी कई कंडीशन है कि आपका डॉक्यूमेंट वगैरह बिल्कुल ही सही रहता है तो ही आपका Admission जो है 7 से 14 दिनों में कंफर्म होगा। अगर डॉक्यूमेंट में कुछ गलती रहता है तो आपको डॉक्यूमेंट को फिर से अपलोड करने का ऑप्शन दिया जाता है और जब आप डॉक्यूमेंट को फिर से अपलोड कर देते हैं तो फिर जो आपका Admission है वो 7 से 14 दिनों में कंफर्म हो जाएगा। अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो जो भी आपका रजिस्टर मेल आईडी रहता है उस पर आपको इसके बारे में बताया जाता है और एरर को आप कैसे ठीक कर सकते हैं वो भी आपको ईमेल में बता दिया जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं।